वेल्कम डियोर व्यूवर्स जैसे हमने इसे पिछले एपिसोड में देखा था पिछली वीडियो में के गिग को आप पर्मोट कैसे करते हैं और उसके बाद हमने थोड़ा से डिसकास किया था कि आप कैसे जाओ हासल कर सकते हैं तो आज हम practically करके देखते हैं कि आप किस तरह से जो है वोई अकांट करेंगे उसके लिए मैं Chrome में जाता हूँ और मैं Fiverr अकांट को open करता हूँ अब देखें ये मेरा एक नया अकांट है जो मैंने बनाया है तो इसका बन्यादी मक्सद ये है कि आपको ये बताया जाएं कि आप कहां से जाओ आडर ले सकते हैं क्योंकि शुरू में आपके लिए ये मुश्कल होती है कि आपकी गिग जहां वो रेंक करके टॉप पे आज है और लोग आपकी गिग आटोमेटिकली देख सकें तो फिर उस सुर्तेहाल से निकलने के लिए हम क्या करते हैं यहां पर आपको ये मौर लिखा वा नजर आ रहा है स्क्रीन पर आपने इस मौर के ओपर जाओ क्लिक करनी है यहां पर देखें आपको आप्शन नजर आ रही अब यहां पर इस नो रिक्वेस्ट फाउंड आरा है इसकी वज़या यह जो बायर रिक्वेस्ट आई हर वक्त मौजूद नहीं होती यह आप वक्तन फवक्तन चेक करते रहा करें अपने अकाउंट को तो आप देखेंगे कि सम्टाइमज बायर रिक्वेस्ट आती है ॉर स कि आप एक नजर देख लें कि offers हमने किस तरह सेंड की हैं अब देखें यह उसामा अकरम सहब हैं जिन्होंने एक by request send की थी वो by request क्या थी यह उन्होंने अपनी एक जो है वो by request send की थी और उसके reply के तोर पे मैंने उन्हें जो offer पेश की वो यह थी जो मैं यहां पर highlight कर रहा हूं do fastest data entry for you professionally इसमें मैंने कहा I am an expert in data entry I have full command on ms word ms excel powerpoint I assure you that if you hire me I will give you best work please message me before sending orders regards आगे मैंने अपना नाम लिखा है इस तरह से यह different offers आई मी थी जिनको मैंने जो है वो request उनका reply मैंने किया है यहां पर देखें एक और offer है hello guys I will need 10 virtual assistant please to grow up an account each virtual assistant will manage 3 accounts please contact me on DM तो इसके लिए भी मैंने इसको जो है वो एक offer बेजी थी इसी तरह यहां पर यह एक और by request है hello I need non drop organic sub for my youtube channel can you provide now I like I need like 20 to 50 तो उसके नितीजे में भी मैंने इसको जो है वो order बेजा था एक offer बेजी थी इसी तरह से यहां पर यह एक buy request है I need to do FB ads तो मैंने उसके लिए उसके against उसे एक offer request बेजी है इस तरह से आप क्या कर सकते हैं आप अपने account को बार बार चेक करते रहें और यहां पर यह buyers request के आप ने यह देखने हैं कि वह buy request है margin work हो जिस पे आप काम कर सकते हूं तो आपने साथ ही उसको क्या करना है offer ज्या, वो send कर देनी है और यहां पर देख़्ैश्च है यह डेट वायर है request है लिक चेसके बाद यहां पर ओफर की option है तो आपने क्या करना है उसको offer जो वो दे देनी है और साथ ही अपना budget बता देना है कि इतने में मैं ये काम कर सकता हूँ जैसे मैंने आपको sent offers में list के अंदर जो वो दिखाया है तो आपने कोशिश ये करनी है कि रुजाना की 10 by request जो वो लाज़मी send करनी है तो इन्शालला बहुत जल्द आपको पहला order मिल जाएगा और जैसे ही पहला order मिले तो उसके बाद फिर आप उसको अच्छे तरह से डिलिवर करें अच्छे रिवियूज लें तो इन्शालला जो है वो आप अच्छा business जो हो फाइवर के ओपर कर सकते हैं उमीद करता हूँ आपको आज का ये lecture समझ आ गया होगा अगर कोई problem हो किसी किसम का तो आप इस video के comment box में पूछ सकते हैं और इसके साथ साथ मैं आपसे अजाज़त चाहता हूँ मैं हूँ नुमान इम्तियाज मलिक आपसे एक request ये है कि मेरे channel को kindly लाजमी subscribe कर लें bell icon पे click करके all पे click कर दें और अपने friends को भी ये channel suggest करें ताके वो भी आपकी तरह freelancing सीख सकें thank you very much इजाज़त दीजिए अल्ला हाफेज जी इस वक्त देखें हमें यहां पे buyer's request जहां वो नजर आ रही है तो हम पहली request देखते हैं hi there I'm looking for email marketer expert also who knows well facebook advertising I'm trying get leads for my business with facebook advertising you have to be expert in advertising and collect leads also you have to build eye catching landing page for me only facebook experts needed तो मैं चुके facebook expert भी हूँ मैं उसके काम भी करता हूँ तो मैं अब इसको offer send करूँगा send offer में आते हैं तो इसमें देखें यह जो मेरी gigs बनी भी है मैं इसमें facebook से related जो है वो gig select करूँगा तो इसमें यह मैंने gig बनाई भी है facebook से related I will create facebook business page चुके इसको भी इस तरह कहीं चाहिए तो मैं यह gigis को जो send करूँगा यहाँ पर मैं offer जो है वो लिखता हूँ तो मैं से लिए फिघे रking तो मैं से लिए से UFO तुके बनाई थस्यवादy कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो झाल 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 तो यह देखें मैंने एक आफ़र बनाई है जो मैं इसको सेंड करूँगा अब यहां पे मैं अमाउंट लिख रहा हूँ कि यह मैं काम जाब वो कितने में कर दूँगा तो इसमें मैं इसे कहता हूँ कि जनाब यह मैं काम जो है वो इसको 100 डालर में कर दूँगा और डिलिवरिट टाइम मैं इससे ले ले लेता हूँ तकरीबन दो हफ़ते का टाइम मैं ले लेता हूँ उसके बाद मैं यहां पर इसको सब्मिट ऑफर कर देता हूँ तो यह देखें यह मेरी ऑफर जो है वो सेंड हो गई है इस तरह यहां पर एक और कस्टमर रिक्वेस्ट है अब यहां पर यह एक और रिक्वेस्ट है मेरे इंट्रेस्ट की I'm looking for a YouTube SEO expert for my YouTube video SEOs तो मैं इसको जो आफर सेंड करता हूँ झालो सेंड कर द altern div तक तो मैंickers कर द तक और भर यहां एक लिए है झाल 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 इसको मैं बता देता हूँ 50 डॉलर्स में मैं ये काम करूँगा और मैं इसको तीन दिन का टाइम देता हूँ और इसके लाव मैं इसको सोचल मेडिया शेरिंग भी साथ दे दूँगा और इसको मैं कहता हूँ फेस्बुक पे एक प्लिट फार्म पे मैं सेंड कर दूँगा और साथ वट्सैप पे दू प्लिट फार्म पे सेंड करूँगा मैं ये आफर सब्मेट कर देता हूँ तो इस तरह से नाजरीन आपने क्या करना है रोज की दस ओफर्स जो है वो अपने इंटरस्ट की सेंड करनी है और इन्शालब मुझे अमीद है कि अगर आप रुज़ाना की दस ओफ़र्स ऐसी ओफर्स जिन पे आप वाकी काम कर सकते हैं सेंड करें तो इन्शाला बहुत जल ज़ाओ आप आडर हासल करने में कामयाब हो जाएंगे और जब आपने आडर हासल कर लिया उसके बाद आपके लिए इन्शाला आडर्डर की एक लंबी लिस्ट होगी जो आप काम कर करके ठक जाएंगे लेकिन आपका काम ज़ाओ कम्पलीट नहीं होगा और आपको मज़ीद आडर्डर क्यू में ज़ाओ लगे में मिलेंगे उमीद करता हूँ कि आपको आज की ये विडियो समझ आ गही होगी किस तरह से आपने कस्टमर से ओर्डर लेने के लिए ओफर्डर सेंड करनी है दोबारा देख लें आपने अपने अकाउंट को जब उपन करना है तो यहाँ पे मोर की आप्शन है इसमें बायर्ज रिक्वेस्ट की आप्शन है जब आप इसके अंदर आएंगे तो यहाँ पे आपको यह एक्टिव के अंदर आ जाएं इसमें आपको यह डिफरेंट जो है वो कस्टमर या बायर्ज रिक्वेस्ट नजर आ रही होंगी आपने इन रिक्वेस्ट को रीड आउट करना है और इसके गेंस जो है वो अपनी आफर जो है वो सेंड कर देनी है जैसे मैंने आपको दो एक्जामपल जो है वो सेंड करके बताई है अमीद करता हूँ कि आपको कोई प्रॉबलम नहीं होगी आप इस चीज़ को फालो करें और इन्शाला जो है वो आप आडर जल्दी हासल करें में कामयाब हो जाएंगे कांडली मेरी इस वीडियो को लाइक कर दीजेगा और इसके बारे में अगर आप कुछ पूछना चाहें तो नीचे कमेंट में पूछ लीजेगा मेरे चैनल को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो लाजमी सब्सक्राइब कर लें ताके इस तरह की जतनी इंफर्मेटिव वीडियोस हैं और वो आप तक पहुँचती रहें और आप जो है वो सीखने का काम सीखने का अमल जारी रखें इजाज़े दीजिए अलाहाफ़ेज